यह question SSC CGL में पूछा गया है वैसे यह question इतना आसान है कि आपको शायद यह विश्वास ही नहीं हो कि यह question इतना आसान question SSC CGL में आया होगा इसलिए हमने यह mention कर दिया कि कौन से date के exam में यह आया है कौन से shift में यह पूछा गया है इस question में बोला जा रहा है कि what is the ratio of number of spoon manufactured by P to the number of spoon manufactured by R तो यहां clearly दिख रहा है कि factory P जो है उसमें कितना spoon manufactured होता है 100 और R में कितना manufactured होता है 150 तो उसी का ratio पूछा जा रहा है मतलब 100 by 150 100 by 150 क्या होता है 52 जा 100 and 53 जा 150 means ratio हो गया 2 by 3 that is 2 is to 3 तो यही आपका answer हो गया तो कुछ questions इतने आसान भी पूछे जाते हैं बस आप इन्हें miss न करें कभी भी इतने आसान question आए तो किसी भी chance से यह question miss न हो बस आपको यह ध्यान रख रहा है झाल